देखो, हम सबको पता है कि कल वरुण धवन और कृति सैनन की भेड़िया ये फिल्म रिलीज हुई थी, लेकिन कल इसी के साथ डिज्नी प्लस पे मार्वल की Guardians of the Galaxy Holiday Special ये फिल्म भी रिलीज हुई थी। वैसे तो मैं इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाने वाला था क्योंकि james gunn ने इसे फन, एंजॉयमेंट और हॉलीडे के लिए बनाया है, जिसके ऊपर क्या ही बात करेंगे क्योंकि ये फिल्म एमसीयू की किसी भी फिल्म से लिंक नहीं करती। लेकिन फिर इस फिल्म में कुछ ऐसी चीजें भी है जो मुझे सच में बहुत अच्छी लगी है और मैं सच कह रहा हूँ, शी हल्क की सीरीज में जितने भी एपिसोड्स आए हैं उनमें से डेयरडेविल और हल्क वाला पार्ट छोड़ दिया जाए तो मुझे उस सीरीज से भी ज्यादा ये 45 मिनट वाला हॉलीडे स्पेशल पसंद आया है, क्योंकि james gunn ने इस 45 मिनट वाली फिल्म में इतना कुछ बताया है कि ऐसा लगता है कि हम कोई डेढ़ घंटे वाली फिल्म देख रहे हैं। और हाँ, जैसा कि मैंने अभी कहा था कि ये फिल्म किसी भी फिल्म से लिंक नहीं करती, तो मेरा मतलब था कि ये फिल्म आगे चल के किसी भी फिल्म से कनेक्ट नहीं करेगी। लेकिन इस हॉलीडे स्पेशल में कुछ चीजें हमें ऐसी दिखाई गई है जो पिछली guardians of the Galaxy की फिल्म से कनेक्ट करती है और इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो वीडियो एंड तक जरूर देखना। और हाँ, Guardians of the Galaxy Holiday Special के रिलेटेड इस वीडियो में स्पॉयलर्स है, सो स्पॉइलर अलर्ट। सो हमें इस फिल्म के स्टार्टिंग में पीटर के बचपन की एक स्टोरी दिखाई गई है, जिसमें हमें दिखाया है कि पीटर जब छोटा था तो क्रैगलिन के साथ मिलकर yondu की शिप पे क्रिसमस मना रहा है और सबके लिए गिफ्ट्स भी बना रहा था। लेकिन yondu को उसका क्रिसमस मनाना पसंद नहीं आता और वो सब चीजें तोड़फोड़ कर देता है और कचरे में डाल देता है, जिसकी वजह से पीटर का क्रिसमस हमेशा के लिए खराब हो जाता है। और यही story Kraglin Guardians of the Galaxy की टीम को बताता है और पीटर का वही बचपन में खराब हुआ क्रिसमस अच्छा करने के लिए mantis drax के साथ मिलकर एक प्लान बनाती है और उन दोनों का इंटेलिजेंट प्लान ये होता है कि केविन बेकन को वो as a Christmas gift Peter को देंगे। इसी के लिए वो दोनों फिर अर्थ पे जाते हैं और वहीं पे हमें कुछ कॉमेडी भी दिखाई है और थोड़ा सा एक्शन भी दिखाया है। लेकिन सच कह रहा हूँ, Guardians of the Galaxy Holiday Special में हमें drax और mantis का जो डुओ दिखाया है वो मुझे बहुत पसंद आया। और वैसे भी हमें mantis के कैरेक्टर के रिलेटेड एमसीयू में उतना ज्यादा भी कुछ दिखाया नहीं था, लेकिन Guardians of the Galaxy Holiday Special में mantis और drax के कैरेक्टर के ऊपर ज्यादा फोकस होने की वजह से ये दोनों ही कैरेक्टर आप लोगों को बहुत पसंद आएंगे। और इस फिल्म में james gunn ने mantis का बहुत अच्छे तरीके से कैरेक्टर डेवलपमेंट किया है, जिसकी वजह से इस फिल्म को देखने के बाद आप लोगों का mantis के साथ एक इमोशनल कनेक्शन बन जाएगा। और ऐसा इसलिए है क्योंकि james gunn ने हमें इस फिल्म में ऐसा बताया है कि जो पीटर का बाप है ईगो, mantis उसकी ही बेटी है, यानी इनडायरेक्टली mantis पीटर की बहन है। और इसी बहन वाले रिश्ते को निभाने के लिए mantis क्या क्या करती है यही सब हमें इस फिल्म में दिखाया है, जिसकी वजह से आपको mantis का कैरेक्टर बहुत पसंद आएगा। और हाँ, इस फिल्म में बहुत से ईस्टर एग्स भी है और I think ये सेकेंड टाइम है जब मार्वल ने अपनी किसी भी फिल्म में डीसी का ईस्टर एग दिया है। और मे भी ऐसा इसलिए है क्योंकि इस फिल्म के डायरेक्टर james gunn है और हम सबको पता है कि james gunn डीसी के को सीईओ भी है, जिसकी वजह से हो सकता है कि उन्होंने जानबूझ के इस फिल्म में डीसी का ईस्टर एग डाला है। जो भी है, लेकिन इस फिल्म में एक ईस्टर एग और है जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आया है। एक्चुअली देखा जाए तो ये एक ईस्टर एग नहीं है, इसे ऐसा कह सकते हैं कि guardians of the Galaxy की फर्स्ट फिल्म के साथ इसका जो फुल सर्कल कनेक्शन दिखाया है वो मुझे बहुत पसंद आया। जैसा कि हमें इस फिल्म के स्टार्टिंग में दिखाया है कि yondu पीटर का क्रिसमस खराब कर देता है, लेकिन ये एक आधी अधूरी स्टोरी है क्योंकि क्रैगलिन को इसकी पूरी स्टोरी पता नहीं होती कि आगे क्या हुआ था। लेकिन हमें इस फिल्म के एंड में दिखाया है कि yondu जो पीटर की क्रिसमस वाली चीजें कचरे में फेंक देता है तो उसी कचरे में फेंकी हुई चीजों में yondu को एक गिफ्ट दिखता है जो पीटर की तरफ से yondu के लिए होता है, और उस गिफ्ट में था एक ट्रोल। अगर आप लोगों को याद होगा तो guardians of the Galaxy की फर्स्ट फिल्म के एंड में पीटर yondu को पावर स्टोन वाला एक नकली ऑर्ब देता है जिसमें पावर स्टोन नहीं होता, बल्कि पावर स्टोन की जगह उस ऑर्ब में एक ट्रोल होता है, और ये ट्रोल वही है जो पीटर ने yondu को क्रिसमस पे गिफ्ट दिया था। और इसी के बाद हमें ये भी दिखाया है कि yondu भी पीटर को एक गिफ्ट देता है जिसमें star lord के जो आइकॉनिक शूटर्स है वो होते हैं, और यही जो गिफ्ट वाली चीज है जो first guardians of the Galaxy की फिल्म से कनेक्ट करती है, ये मुझे बहुत मतलब बहुत पसंद आई है। सच कह रहा हूँ, इस Guardians of the Galaxy holiday special में जिस तरीके से yondu और पीटर के बीच में james gunn ने रिलेशन दिखाया है वो बहुत मतलब बहुत ही अच्छा है। और इसी yondu और पीटर के रिलेशन को और कनेक्शन को जिस तरीके से इस फिल्म में दिखाया है, जिसकी वजह से कोई भी इमोशनल हो जाएगा, क्योंकि हम सबको पता है कि guardians of the galaxy volume 2 में yondu पीटर को बचाते हुए मर जाता है, या फिर कह लो अपने बेटे पीटर को बचाने के लिए yondu खुद को सैक्रिफाइस कर देता है। और Guardians of the Galaxy holiday special में जब ये चीज आप लोगों को याद आती है तो आप लोग सच में इमोशनल हो जाओगे, क्योंकि मैं भी हुआ था। जो भी है, ये एक हॉलीडे स्पेशल होने के बावजूद भी मुझे बहुत पसंद आया। और हाँ, बहुत लोगों को लग रहा होगा कि क्या ये एमसीयू के टाइमलाइन की कैनन फिल्म है, तो हाँ ये एक कैनन है, या फिर कह लो कि फिलर प्लस कैनन है, क्योंकि ये फिल्म अभी भी एमसीयू की मेन टाइमलाइन में बिलोंग करती है। बस हमें इस फिल्म में ये दिखाया है कि guardians of the Galaxy जब दुनिया को नहीं बचा रही होती है तब क्या करती है, और इसी चीज को हमें इस फिल्म में क्रिसमस हॉलीडे के जरिए दिखाया है। जो भी है, मुझे ये फिल्म बहुत पसंद आई है। आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.